Good morning my dear students, आज हम सिखेंगे subject match, मैक्स में क्या सिखेंगे? Subtract by using lines, पहले हम लोग क्या किये? Subtraction जब किये, याने minus, minus जब किये हमने, तो हमने क्या हुआ, हमको वहाँ पे objects बना के रहता था, पर हमको अभी खुद बनाना है, और फिर उसको solve करना है, तो आपके पास यहाँ पे क्या है? उपर क्या है? 6 और 4, minus का मतलब आपके पास कितने है? 10 कुछ तो भी है, याने कुछ भी, कुछ भी हो सकते, 10 चोकलेट है, उसमें से आपका 5 किसी ने ले लिया, तो आपके पास कितने बचे रहते? तो उस तरह से हम तो क्या करना है? उपर वाला जो object रहता है, उपर वाला जो number रहता है, उसमें से नीचे का आपको minus करना पड़ता है, इसको बोलते है minus sign, तो उपर आपके पास है 6 number, तो 1, 2, 3, 4, 5, 6, यह हम क्या करेंगे? 6 line देंगे, फिर उसमें से क्या करेंगे? 4 को cut कर करेंगे, 1, 2, 3, 4, अभी हमारे पास कितने बच्चते हैं? वह हमको यहाँ पर लिखना करेंगा, 1, 2, तो यहाँ पर क्या आएगा? 2, इस तरह से, यहाँ पर यह ऐसा क्या करेंगे? 8 line कीचेगे, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ठीके? अभी आपके पास 8 line से, उसको हम क्या करेंगे? 3 स माइनस करेंगे, तो 1, 2, 3, 3 को कट कर देंगे, बच्चे हमारे पास कितने बच्चे? 1, 2, 3, 4, 5, तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे? 5, उसी तरह यहाँ पर क्या है? 9, और उसको क्या करना पड़ेगा? 9 line ठीचना पड़ेगा, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, तो उसमें समको क्या कर करना पड़ेगा? 5, तो यहाँ पर कट करेंगे, 1, 2, 3, 4, 5, अब बच्चे तिकने है? 1, 2, 3, 4, तो यहाँ पर क्या लिखना पड़ेगा? 4, तो इस तरह से हमको क्या करना है? इसके बादवाला भी solve करना है, आपके पास 7 है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 में से अगर आपने 4 को कट कर कर दिया, तो आपके पास कितने बच्चते हैं? 1, 2, 3, 4, तो इतने कितने बच्चे है? 1, 2, 3, इसमें बेइन क्या से स्पेशल क्या है? आपको खुद लाइन फिछना है, और उसमें से आपको खुद ही उसको कट करके लिखना है, आपको यहाँ कुछ भी देके नहीं रहेग आपको खुद लाइन फिछना है और उसके पास आपको खुद उसको स्वाल करना है, ओके?